पालम तोयम yome bhakti आप रहे अच्छती तद हम bhakti उप्रतम अशनानी प्रेतात मना इसलिए है अर्जुन जो bhakt मेरा सरद्धा के साथ प्रेम के साथ प्रेम मैं bhakt कोई पत्ता आरपन करता है तुलसी का पत्ता हो या सबजी हो पत्ते ही है पुष्प पत्रम पुष्प जलम तोयम जल फल जो सरदा से जो प्रेम से यो में भक्त्या बक्त्या में बक्ति भाव से शुद्ध भावना से प्रेम भरी भावना से कि ये प्रभू स्वीकारो मुझ गरीब का ये भूख स्वीकारो तद हम भक्ति उप्रतम उसकी भक्ति को देखकर गे उसके प्रेम को देखकर गे मैं खाता हूँ मैं खाता हूँ खाया है विदुर का साग ही तो खाया पत्ती ही तो खाये बिलनी के पास क्या था जंगल में बेर थे वो भी चाक-चाक के लाती तो उसकी प्रेम था भावना थी शुद्ध कि मेरे प्रभु को मीठे बेर लेकर चलू और रोज लाती थी तोड़के कि कभी तो आएंगे आज न बेर बेर मीठा है इस जाड के बेर मीठे हैं मुझे लगता नहीं कि प्रतेग बेर को मुझे चकती होगी जाड के एक बेर को चाक लो तो पता चल जाता है हम कभी अंगूर खरीते हैं तो पूरे अंगूरों को थोड़ी चाक-चाक के देखते हैं एक को खाके देख लेते है तो पता सल जाता है कि मीठा है तो भाई दे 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 दो पॉंट दे दे तो बील नी भी जगे जगे ज़ार थे बन में ज़ा रहती थी तो ज़े ज़ारी के बेर मीठे थे उनको तोड़के लाती थी ये मत समझो प्रतेग बेर को इतनी पगला कोई नहीं होता है कि प्रतेग बेर को आदा खायगा रहाता बहुआन के लिए, बिलकुल असत्य बात है, सत्य तो यही है, जो जार में मीठे बेर आते थे जिस पेड में, उसका एक बेर चक लेती थी कि हाँ, ये बेर मीठे हैं, उनको तोड़के सजा के लाती थी बहँआन को अरपड करने, बह द्धवान तो प्रेम देखते हैं, प्रेम ही उनके लिए सब कुछ है, प्रेम ही परमिश्वर का रूप है, आप प्रेम से उनको प्रणाम भी करते हैं, दिन में एक बार भी, तो आपकी प्रणाम को उस्विकार करते हैं पत्रम पुस्पम फलम तोयम, योमे भक्त्या प्रेच्छती, तद्हम भक्ती उप्रतम अशनामी प्रियतात्मना हे अर्जुन, ऐसे प्रिय भक्त का, ऐसे प्रेमी का अरपन किया हुआ, मैं अवश्य स्विकार करता हूँ, उसके प्रेम को देखते हुए तद्हम भक्ती उप्रतम, भक्ती को निहारती हुए, कितने भाव से मुझे, इसलिए दुरियोधन का भी निमंत्रन आया था, दुरियोधन ने राज महलों की छपपन व्यंजन तैयार किये थे कृष्ण के लिए, इन दुरियोधन ने अपनी रॉयल्टी दिखाने के लिए दूतों को बेजा, कि जाओ, कृष्ण को निमंत्रन दे के आओ, कि आज दुरियोधन के महलों में तुम्हारा भोजन करना। दूत गए जूते पहन के चर मर करते हुए कृष्ण को जहां भी पाया भगवान को बोला कि आज दुरियोदन निमंत्र बेजा है हे बासुदेव कृष्ण आना बुलाया है आपको बोल ठीक है देखा जागा देखता हूँ लेकिन थोड़े पल के बाद में बिदुर जीवान नंगे पाउँ चले आ रहे है उस बावना को ले करके कि प्रभू आज मुझे गरीब के घराना मैं भी आपको थोड़ा कुछ एक ताइम भोजन करवाँ बगवान गए हो हाँ बिदुर तो राज घराने में महलों में धृतराष्ट के दर्वार में बहुत उचे ओदे पर थे ले राज घराने से जो भी कुछ मिलता था वो गरीबों में बाट देते थे वो अपने घर में नहीं लाते थे नाजाने कैसे कैसे भगवान उनका घर चलाता था कि उनके घर में अच्छी तरह अन जल भी नहीं खाने पी निगलिये तो समझीत साग था कोई कोई भी साग होगा साग बनाया हुआ था और साग यह अरपन किया सरसों का साग होगा यह पालक आलू बनाये होंगे जो भी था अरपन कर दिया साग था विदुर को साग काया दुर्योधन को मेवा त्यागयो साग विदुर घर खायो क्यों तद हम भक्ति उप्रतम भक्ति प्रेम था विदुर का विदुर के हिर्दे में प्रेम था ऐसा प्रेम प्रभु के साथ आपका उदे होगा उस दिन आप दूसरों को भी ऐसा प्रेम बराब्यावार करना करने लगेंगे यह रहश है प्रभु के मंदिर में प्रवेश करो वो प्रभु आपकी हिर्दय में है आपका हिर्दय मंदिर है और भगवान ने जैसे पर्थम इस लोग में कहा कि सतोगुणी भोजन स्रेष्ट है सतोगुणी भोजन करो भवान स्री कृष्ट ने अर्जुन के बिना पूछे ये प्रारंब किया है अर्जुन ने सरदा के लिए तो पूछा था कि शास्त्रों को नकारते हैं उनके भी इर्दय में सरदा तो होती है तो वो कौन से सरदा होती है क्रष्ट क्या वो रजोगुण होती है सतोगुणी या तमोगुणी अर्जुन ग्यानि मात्मा था अर्जुन जानता है कि सतोगुण क्या है रजोगुण क्या है तमोगुण क्या है लिए पूछ रहा है कृष्ट से हम सब के कल्यान के लिए भुवा ने सरदा का भी से बतलाया और तुरंत बोला कि बोलने तिर विधो भवती प्रिया यज्यस्त पस्त था दानम ते साम वेदम इमं स्रुनू अर्जुन भोजन भी तीन प्रकार का होता है तिर विधो भवती प्रिया और तीन प्रकार की मनुश्यों को तीन प्रकार का भोजन पसंद है अपनी अपनी पसंद से सतोगुनी को सतोगुनी भोजन पसंद है रजोगुनी को रजोगुनी भोजन पसंद है तमोगुनी को तमोगुनी भोजन पसंद है क्यों ये तीन व्यक्ति तीन फैकल्टीज में बट गए कोई सतोगुनी बना कोई तमोगुनी बना कोई रजोगुनी बना कैसे जनम तो एक छोटे से बबल से वा तीन होगा लेनिगा डवलपमेंट किया पैरेंट्स ने और सोसाइटी ने तो इनको इनको करंग चड़ गये कलर चड़ गये तमोगुन काला रंग रजोगुन लाल रंग और सतोगुन सफेद रंग तो ये तीनों व्यक्ति औरेड़ी सतोगुन, रजोगुन, तमोगुन में हैं तो भगवान कहते हैं सतोगुनियों को सतोगुनी भोजनी पसंद है क्योंकि उनकी फाउंडेशन सतोगुन से ही हुई है और उन्होंने रिलाइजेशन किया है अपने जीवन में कि सतोगुनी भोजनी सबसे स्रेश्ट है और शास्त्रों में भी बखान हुआ है स्वेम भगवान ने भी गीता में इसी बात को बोला है दूसरे अनेक धर्मों के जिनको धर्म कहते हैं यानि संप्रदायों के शास्त्रों में भी यही चीज मिलती है देखने को बुद्द भगवान के किसी सिश्ट ने कहा कि आप अहिनसा का नारा लगाते हैं हमिशा सदे अहिनसा की बात करते लेकिन ये साख सब्जी कहاتे हैं फलप्रूट कहते हैं इनुमें भी तो जीव है और मछली है या कोई बकरी है उनुमें भी जीव है तो बेद क्या है? एक जीव को खराब करो, उसके शरीर को खराब करो, तो उधर भी करो या इधर भी करो, फरक क्या है? बेद क्या है? तो बगवान बुद्ध ने तो बहुत इस पश्टता से समझाया, कि ये मनुश्य का शरीर है, इसको धारन करने के लिए भोजन तो करना पड़ेगा, जीवो जीवश जीवनम्त, जैसुगदेव गुस्वामी जी परिक्षित महराज को उपदेश करते हुए कहते हैं, कि जीव भी जीव का भोजन है, लेकिन आप देखो कि इन जीवों में, प्राणियों में, बहुत से चिडिया ऐसी हैं, जो शाका आरी हैं, और बहुत से ऐसी हैं, जो मांसा आरी हैं, बहुत से जानवर ऐसे हैं, जो बिलकुल शाका आरी हैं, गा हैं, गोडा हैं, उट हैं, हाती हैं, बंदर है, खरगोश है, इरण है, अनेकों, और इनके सामने लाख मांस पड़ा हो, ताजा से ताजा, ये सुंगते भी नहीं दूर से निकल जाते हैं। क्यों ? क्यों कि इनकी प्रकर्टी शाकारी है, इन न ये शरीर प्राप्त किया है, ये शाकारी प्रकर्ती का शरीर है। अगर इमानसार करेंगे तो ये दूशित हो जाएंगे इनके शरीर भी, बुद्धी भी, मन भी और ये नश्ट हो जाएंगे, बिक्षिप्त हो जाएंगे ऐसे ही जानवरों में हैं, सिंग है उसके सामने, उसको रोटी नहीं चाहिए दाल नहीं चाहिए, उसको मांस चाहिए, क्यों उसका शरीर जो उसने प्राप्त किया, वो ऐसी प्रकरती का प्राप्त किया है और भगवान का ये सब आरेंजमेंट है, कि जहां पर इरणों के जुंड हों, तो उनको बैलेंस ही करने के लिए सिंग है, बाग है, चीते हैं, दूसरे बेडी हैं, बोल्फ, कई कई मांसारी कुत्ते हैं, बिल्ली हैं, ये बैलेंस को भी सही बनाए रखने के लिए ओपवान ने इनको पैदा किया मनुष्य है, इसको भी जो दात जो हैं, और आत, ये शाकाहरी की प्रदान की, इसका शरीर शाकाहरी दिया लेन इसको बुद्धी सभी प्राणियों में सबसे अधिक भगवान ने बक्सी, तो ये उस बुद्धी का उप्योग करे, ये दुरुप्योग करे, कर सकता है, ये कोई भी जानुर को मार के खा सकता है, पावर है शक्ति है इसके अंदर, और मारने जाने के लिए अब तो ब भुकानों के उपर सभी प्रकार के जानुर मिल जाते हैं, साप कंचडे भी मिल जाते खाने के लिए, फिर तुम सुवर खाओ, बिल्ली, कुत्ते खाओ, कुछ भी खाओ, सब आवे लेबल है, तो खाता है, उदो हल्दी लगे ने फिटकडी, रंग चोक हो या जा है, लेन प्रकरती के खिलाप है, प्रकरती मनुष्य को शाकाहरी घोसित करती है, साइन्टिश्ट ने भी इस बात को, पूरे विश्व के साइन्टिश्ट ने इस बात को घोसित किया है, कि ये मनुष्य शाकाहरी प्राणी है, फिर हमारे श्यास्त्र, चाह कुरान हो, या बाइबल ह के लौड जी सास्टाने को मना करते हैं तो करते हैं लेनों को माने कौन? कुरान में भी मान्स खाना आलाव नहीं है तो लेन माने कौन? फिर गीता, शास्त्र, आयरुवेद, बुद्ध भगवान, बुद्ध भगवान ने तो माविर स्वामी, गुरुनानक देव, कोई भी मांस खाने को अलाव नहीं करता, लेकिन लोग मानते नहीं, तो अपने मन मानी ढंग से जीवन जीते हैं, बुद्ध भगवान ने कहा कि अचिंत भेदा भेद, ये भी जीव है, लेकिन हमको जीने के लिए कुछ खाना पड़ेगा, इसलिए हम मनुष्यों का, जो सलेक्टेड भोजन है, वो वेजिटीरियन है, शाकाहरी है, अपनी शिश्य को कहा, लेकिन वो ये शिश्य जो है, दू टुकड़ा डाल दिया, कठोरे में, तो उसने खाया तो नहीं, लेकिन लेकर आया बुद्ध भगवान के सामने, और कहां मुझे तो ये देखो, मांस का टुकड़ा डाल दिया, बॉल के अंदर, इसका क्या करूं, इसको खाऊं या नहीं खाऊं, बुलियों तो ये भी मिट पते की बोली, कि मिट्टी से ये गाय भैस बनती हैं, मिट्टी से मनुष्य बनते हैं, मिट्टी से पेड़ पौदे बनते हैं, फल प्रूट आते हैं, सबजी आती हैं, तो ये सबतों मिट्टी है, फरक क्या है, और मुझे तो इमांस का टुकड़ा डाला, अब मैं इसको ख जाए उसका मान्स खा ले वो जरूर मिट्टी है डैपिनेट लेए किसी का भले आदमी किसी का घर क्यों बिगाड़ता है आत्मा को तो तू क्या कोई भी नश्ट नहीं कर सकता लेनी दूसरों के घरों को क्यों तोड़ता है इनको भी जीने का हाख है, इनको जीने दे, और ये तेरा भोजन नहीं है बुद्ध भगवान ने तो इसलिए कहा कि इतनी तो इसके अंदर अकल होगी, ध्यान मार्ग में है ये कि मरे हुए जानवर को जो पोईजिनिस्ट हो जाता है, इसको मैं क्यों खाऊँ जो निच्रल मर गया है, उसका तो पोईजिन हो जाता है पूरी बॉड़ी का, उसको कोई खाता नहीं तो बुद्ध ने सोचा कि ऐसे बोलूगा तो शाथ ये नहीं खाएगा, समझ जाएगा लेकिन बुद्ध भगवान के चले जाने के बाद में और बहुत से जो है बुद्ध लोग मांसार का सेवन करने लग गए, कि बुद्ध ने तो बोला है कि खा सकते हूं मरे हुए मांस को, तो ये मरा हुआ है सब जो खा रहे हम चाहिए मार मार गारे खा तो मरे ही रहे, तो अपने अपने तर्क ढूंड लेता है आदमी अपने को उठाने के लिए भी और गिराने के लिए भी कोई भी धर्म मांस खाना अलाव नहीं करता कि मांस मनुष्य का भोजन नहीं है जीसस ने जो रॉम में, रॉम की जो बड़ी चर्च है, वहाँ बेड़ों की बली देते थे मंदिर के अंदर, चर्च के अंदर, उन्होंने अपने हातों से वो बेड काटने की जो चुरे थे और तकते थे, वो सब फैंक दिये भार, और बहुत शाउट किया कि डॉन्ट डू दिस बिजिनिस बिद माई फादर, ओ भगवाने के साथ ये दंदा मत करो, कि ये बली देंगे तो भगवान खुश हो जाएंगे कलकत्ता की काली माता को बली लगती थी, अभी गौवर्मेंट ने मना कर दिया, तो बंद है, लिन्वा धेर रख जाते थे हड्डियों के, कि मा को बकरे की बली चाहिए, मुर्गी की बली चाहिए, काली चाली सामें इलाइना आते हैं अंत में, माला और फलफूल चड़ाए, मांस खून से नहीं चुआए, सबकी हम समान महतारी, काहे कोई बकरा को मारी, हम सबकी माता हैं, हमारे सामने, क्यो तुम्हे बकरे और मुर्गे लाला के मारते काटते हो, कलकत्ता गौर्मेंट ने जो है, वो बकरा बली बंद कर दी वहाँ पर, अभी लड़ू बता से का बहु लगता है, फिर भी मैंने सुना था, पुजारी से पूछा, तो हो कहने लगे कि साल में एक बार बकरा कटता है, दशरे के दिन, एक बकरा, वो अभी रख लिया है, निसानी बना करके, कि कभी आप बकरे कटते थे, कोई भी धर, कोई भी शास्त्र, आपको पत ब्रश्ट करता नहीं, बलकि सच्चे पत के दर्शन कराते हैं, शास्त्र, जिस पत से आप परमिश्वर को प्राप्त कर लें, वो मार्क दिखलाते हैं, मांस खाना थोड़ी से कलाते हैं, या शराप पीना, या जुआ खेलना, या आवेद इस्त्री बैशा ब्रती करना, नहीं, आपको लिफ्ट अप करते हैं, शास्त्र, उठाते हैं, आपको पवित्रता प्रदान करते हैं, सतोगुणी भोजन को स्रिष्ट खा बगवान ने, बगवान ने कहा कि, अरजुनी ये तीन प्रकार के मनुष्य होते हैं, सतोगुणी, जिन्हों ने अपनी शरीर को सतोगुण भोजन खिला से डवलप किया है, उनका पूरा शरीर सतोगुण मैं है, फिर उनके विचार, बद्धी, भावना शतोगुण मैं होती है, लिए जिन्हों ने अपनी शरीरों को रजोगुण भोजन खिला कि डवलप किया है, उनके विचार, बद्धी, मन रजोगुणी होते हैं, और बहुत से लोगों ने जो है, तमोगुण से अपनी शरीरों को तमोगुणी भोजन दे दे के, तमोगुणी आहार, जैसा कि मैंने कहा था पिछले सत्संग में, कि पाँच दर्वाजों से हम आहार लेते हैं, इनमें जीव यानि स्वाद सबसे मुख्य है, इसलिए भगवान ने आहार भोजन के लिए बोला, आहार अस्त्वपी सर्वश्य, तिरिविदो भवती प्रिया, सत्वगुणी पूर्शों को सत्वगुणी आहार पसंद है, प्रिया है, माल पूए है, खीर है, दूद मलाई है, सुन्दर सबजिया है, ताल है, गहूँ चणे की रोटी है, मक्का बाजरा की रोटी है, आम के अचार, नीबू के अचार, ये पसंद है, गन्यकारस है, ओरेंज जूस है, ताजया फ्रेश ग्रेफ्स जूस है, सड़ा हुआ नहीं, सड़ी हुई शराब नहीं, लेकिन रजोगुनी को दुसरा हूँ, तो थोड़ा विस्तार से बहुआ ने कहा कि अरजन फिर प्रशन करेगा कि सड़ीर अहार कैसा होता है, क्या होता है, तो भगवान ने ओधर साया है और उसके क्या गुण है उसके करने से क्या लाव है ओभी भगवान ने एक इस स्लोक में ये चीज बोल दी है सात्वे सत्रुए अध्याय के अंदर आठवे स्लोक है देखिए आयूहू सत्व बलारुग्य सुख प्रीती विवर्धना रश्याह इसनिक धाह इस्तिराहिर्द्या आहारा सात्वे क्प्रियाह ए अर्जन सात्वे क्पोजन मन को बुद्धी को वीरिये को चलाय मान नहीं करता इस्तिर रखता है इसलिए ये इस्तिरा कहा ये इस्तिर मनिश को इस्तिर करने के लिए सेंट्रलाइज करने के लिए होश में लाने के लिए होश में रखने के लिए उप्युक्त है चलाय मान जब आप आयरुवेद के संगपर्क में जाएंगे तो मालूम चलेगा आपको फैक्ट क्या है जैसे कोई आदमी कड़वा तीखा, जादा तीखा, मिर्ची जादा, मसाले जादा या मांस या दूसरी दूसरी चीजें जानोरों को अभक्षन करता है दारू पी लेता है, चरस गांजा पी लेता है तो मन चलायमान होता है, निश्चे ही होता है भांग पीने वाले का मन कितना चलायमान हो जाता है चंचलम ही मने कर्शन पहले ही मन चंचल है फिर तुम्हें ऐसी ऐसी चीजें खिलाओ इस मन को, जो तुम्हें चलायमान और भी कर दे दारू पी के आदमी कितना चलाय मान हो जाता है राजा बन जाता है अभी उसको रानिया चाहिए पाउँ दबाने के लिए घर का भी होश बुला देता है पूरी प्रत्वी का समराठा भी छोटे मोटे घर में घुशनी क्या जूरत है पूरी दारू चड़ा लिए तो ये तमोगुण यहां हरे लोग बकरे का बलड पीते हैं तो उनके मन कैसे इस्तिरोंगे बुद्धी कैसे इस्तिरोंगे कैसे वो सत पत पर उनका रत रुखेगा या आगे बढ़ेगा या चलेगा नहीं वो तो पत ब्रस्त हो जाएंगे क्योंकि उनके विचार दारा बिगडी हुई होगी शुद्ध नहीं हो सकती जो पेट में डालोगे वो ही तो तुरंत विचारों में प्रगट हो जाता है कोई भक्त भगवान के मंदिर में जाकर भगवान का प्रशाद लेता है चाहे वो हाथ पर ही लेता है या बैठ कर खाता है उसकी बुद्धी के विचार और बुद्धी और भावना कुछ अलग नजर आएगी आपको लें ब्यक्ती मदिराने में जाता है या कसिनों में जाता है जुआ खेलने या वैश्चाले में या सजे हुए मांसाहार की तरब लपकता है तो विचारधारा कुछ और होती है ये तो बड़ी सरलसी और अनभवी बाते हैं उनको मांसाहार करने वाले भी शराब पीने वाले भी जानते हैं और शाकाहारी लोग ये शराब को छूते नहीं वो भी जानते हैं लेकिन प्रियक किसको क्या है ये गुणों के उपर आधारित है लेकिन ये नहीं कि रजोगुणी रजोगुण में इस्तिर हो गया है तो रजोगुण को दबा नहीं सकता नहीं हो रजोगुण को तबाके सतोगुण को डवलप कर सकता है इसलिए ये शास्त्रे मार्ग दर्शाया गया है तमोगुणी भी सतोगुणी के इस्तर पर जा सकता है एक सदना कसाई भी भगवान के धाम को जा सकता है इन अभ्यास तो करना पड़ेगा उस कसाई के काम को तो त्यागना पड़ेगा सदना कसाई ने फैंक दिया था सारा मांस दुकान का अपनी दुकान का सारा मांस फैंक दिया था सारे छुरे चा को गटर में डाल दिये थे और हो तो नंगे पाव निकर पड़ा, उस भगवान को प्राप्त करने के लिए चल दिया, जगरनात पुरी की तरफ सद्ना कसाई की कथा सभी संतों के मुख में रहती है क्यों? क्योंकि उन्होंने भगवान को प्राप्त किया, भगवत दान को गए हो हायस्ट, स्रेणी में उनका सम्मान हुआ तो यह ना सोचिए कि जो तमोगुणी है, वो तमोगुणी में उनका जीवन और अगला जीवन नहीं, वो आसे टर्न, यूटर्न ले सकते है जो साउथ दिशा को जा रही कार, यूटर्न ले गई तो किदर जाएगी? नौर्थ में जाएगी, तो नौर्थ में हिमाला है, साउथ नीचे को है, ऐसे ही है, एक्जामपल दिया है तो आप यूटर्न ले सकते हैं, इधी तमोगुण में हैं, रजोगुण में हैं, तो यूटर्न लेंगे, तो आप सत्वगुण आपको भी प्रभावी हो जागा आपके सारा कार्येकरम चेंज हो जागा साइंटिस्ट कहते हैं, विज्ञानिक लोग कहते हैं, कि तीन मेंने कोई मांस आरी ब्यक्ती, मांस को त्याग दे और शाकार शुरू कर दे तो तीन मेंने में उसका पूरा बोड़ी का सिस्टम, ब्लड और रूप रेखा और विचारदारा सब चेंजों के एकदम सत्वगुणी में, साकारी में इस्थिर हो जाती हैं, और वो सुखी और स्वस्तानवाव करने लगता है, तीन मेंने का ब्रत लेज़, कोई ब्यक्ती समाज रस्ता बटक गया है, तो यूटर लेना चाहिए, कोई जरूरी नहीं कि सारी प्रत्वी के जानवर जब तक नश्ट नहीं होंगे, तब तक हम रुकेंगे ही नहीं, नहीं, ये जैसे पेड़ पोधे बन हमारे लिए जीवन के लिए, मनुश्यों के लिए लाब कारी है ऐसे प्रतेक जानवर प्रत्वी के उपर जो भी परमात्मा ने क्रेट किया है, उनका हमको लाब मिलता है, इस बात को वैग्यानिक अभी तक पूरी तरह से नहीं सिद्ध कर पाए, जहां जब इस्थानों पर कर सके हैं, किया है उन्होंने सिद्ध, लेन ये सत है, कि यहां क बंबूल जितना उप्योगी है, उतना ही आम भी उप्योगी है, जितना सिंग उप्योगी है, समाज के लिए उतनी गव भी उप्योगी है, जैसे हनी भी मदुमक्खी होती है, वैग्यानिक कहते हैं, मदुमक्खी का होना बहुत जरूरी है, अमारी जीवन के लिए, हमारी स्वास्त के लिए, हमें एलाई रखने के लिए ऐसी प्रतेक जानवर, तुल्सी का पौदा, जिस वेग्यानिकों ने सिद्ध किया कि जिस गर में हेल्दी एक तुल्सी का पौदा होता है, वह पलेग तक प्रिवेशन नहीं करता और ये सत्त प्रूफ हुआ जब सूरत में गुजिरात में सूरत के अंदर प्लेग फैला था और बीस जाराद ये मरे थे मैं बंबई में था उस समय